नमस्कार दोस्तों, क्या आप कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं लेकिन आपका बजट बहुत कम है? तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि कैसे आप सस्ती कीमत पर एक अच्छा कंप्यूटर खरीद सकते हैं जो कि चलने लायक होगा। आप उस पर सारा काम भी कर पाएंगे, ब्राउजिंग कर पाएंगे, एडिटिंग कर पाएंगे, वो सारा काम इस पर भी हो जाएगा। तो वीडियो को ज़रूर आप पूरा देखिएगा। पहले भी हमने तीस हज़ार वाले कंप्यूटर के बारे में जाना है, पच्चीस हज़ार वाले कंप्यूटर के बारे में जाना है और बीस हज़ार वाले कंप्यूटर के बारे में जाना है। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिए गए हैं, आप इन वीडियोस को देख सकते हैं, क्योंकि सभी कंप्यूटर की स्पीड जो होती है वो अलग-अलग होती है। आप अपने बजट के हिसाब से कंप्यूटर बाय कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पंद्रह हज़ार तक के बजट में एक परफेक्ट कंप्यूटर बताने वाला हूं, जो कि आप असेंबल कर सकते हो, अलग-अलग पार्ट्स लाकर घर पर भी कंप्यूटर को बना सकते हो, या फिर किसी भी शॉप पर जाकर भी आप ये, ये सारे पार्ट्स के नाम लिखकर आप उनको दे सकते हो, वो खुद ही आपको कंप्यूटर असेंबल करके दे देंगे। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि मैं हर एक चीज़ आपके साथ फ्रेंडली होकर शेयर करता हूँ। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कंप्यूटर के अंदर मदरबोर्ड आपको कौन सा लेना है। सीपीयू के अंदर जो मदरबोर्ड लगता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये वाला मदरबोर्ड है Zebronics Zeb G forty one socket seven seven five, ये आपको परचेज कर लेना है। इसकी जो रेगुलर प्राइस है वो अमेजोन पर अभी छब्बीस सौ रुपये है। अगर आप ऑफलाइन पूछना चाहते हैं तो ऑफलाइन आपको थोड़ा और सस्ता मिल जाएगा, यानी कि छब्बीस सौ का है तो आप लोकल शॉप पर पूछोगे तो पच्चीस सौ तक आपको ये मदरबोर्ड मिल जाएगा। नंबर दो, अब यहाँ पर हमें प्रोसेसर की जरूरत पड़ेगी। तो पहले हमने I three processor के बारे में जाना था, लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप इंटेल पेंटियम प्रोसेसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर होता है। हम काफ़ी समय से इंटेल पेंटियम प्रोसेसर का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास में जो ये कंप्यूटर है इसके अंदर हम इंटेल पेंटियम प्रोसेसर का इस्तेमाल करते हैं, जिस पर एडिटिंग भी हो जाती है, एनिमेशन भी हो जाता है और कोई भी परेशानी नहीं आती है। खास बात यह कि हमने पेंटियम प्रोसेसर के साथ में एसएसडी लगा रखी है तो कंप्यूटर की स्पीड और भी तेज हो जाती है। तो ये जो प्रोसेसर है वो आपको लगभग पंद्रह सौ रुपये में मिल जाता है, लेकिन I three processor के लिए आपको पाँच से सात हज़ार रुपये देने पड़ सकते हैं। तो अगर आपका बजट कम है तो आप ये वाला प्रोसेसर ले सकते हैं। इसका पूरा नाम और डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ। इंटेल पेंटियम प्रोसेसर है और जी बत्तीस सौ बीस ये इसका पूरा नाम है। आप इसको ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हो, पंद्रह सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आप किसी भी लोकल शॉप पर पूछते हो तो आपको बारह सौ रुपये तक मिल जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन के मुकाबले जो ऑफलाइन शॉप है उस पर काफ़ी सस्ता मिलता है, साथ में सर्विस भी बेस्ट रहती है। नंबर तीन, अब हमें यहाँ पर हार्ड डिस्क की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप पाँच सौ जी बी या फिर तीन सौ बीस जी बी की आप अपने बजट के हिसाब से हार्ड डिस्क लगवा सकते हैं। तीन सौ बीस जी बी की लेते हो तो आपको लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये में मिल जाएगी, कोई ज़्यादा फर्क इसमें नहीं होता है। पाँच सौ रुपये में आपको ढाई सौ जी बी एक्स्ट्रा और मिल जाती है, पंद्रह सौ में आपको तीन सौ बीस जी बी की मिल जाएगी और दो हज़ार में आपको पाँच सौ जीबी की मिल जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है, आप अपने बजट के हिसाब से हार्ड डिस्क लगवा सकते हैं। नंबर फोर, यहाँ पर आपको रैम की जरूरत पड़ेगी। डी डी आर थ्री अगर आपको कंप्यूटर को हैंग होने से बचाना है, अगर अच्छी स्पीड देनी है तो आपको एट जी बी रैम लगवानी है। बजट कम है तो आप फोर जी बी रैम भी लगवा सकते हो। एट जी बी रैम के लिए आपको पच्चीस सौ रुपये देने पड़ेंगे, जबकि फोर जी बी रैम के लिए आपको दो हज़ार रुपये तक देने पड़ सकते हैं। तो आप देख लीजिए कि इसमें इतना ही फर्क है, जो भी आपको सही लगे वो आप रैम ले लीजिए D D R three eight G B. Number five, अब हम जानते हैं ग्राफिक कार्ड के बारे में। आप अपने कंप्यूटर के अंदर आप अपने बजट के हिसाब से ग्राफिक कार्ड लगवा सकते हो, वन जी बी या फिर टू जी बी का। ऑनलाइन अभी वन जी बी का ग्राफिक कार्ड नहीं मिल रहा है, टू जी बी का अगर आपको लगवाना है तो फिर बजट बढ़ जाएगा, इसलिए आप किसी भी एक बार शॉप पर पता कर लीजिए। अगर वन जी बी का मिल जाता है तो आप लगवा लीजिएगा। एक बार मैं आपको ग्राफिक कार्ड के बारे में पूरी डिटेल बता देता हूँ। आपको ग्राफिक कार्ड लेना है गीगाबाइट का जी फोर्स जी टी सेवन टेन और दो जी बी का आपको मिल जाता है डी डी आर थ्री के अंदर। तो आपको ये वाला ग्राफिक कार्ड ले लेना है। अगर आप टू जी बी ग्राफिक कार्ड लगवाते हो तो आपको चार हज़ार रुपये देने पड़ते हैं, जबकि अगर आप वन जी बी लगवाते हो तो पच्चीस सौ रुपये में आपको मिल जाता है। अगर नहीं लगवाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप अगर लगवाना चाहते हैं लेकिन अभी बजट कम है तो बाद में भी आप इसको लगवा सकते हैं। नंबर सिक्स, अब आपको जरूरत पड़ेगी सीपीयू के कैबिनेट की, यानी कि आपको साथ में पावर सप्लाई और सीपीयू का कैबिनेट चाहिए। जो बाहर से सीपीयू दिखता है ना वो, तो पंद्रह सौ रुपये में आपको एक अच्छा पावर सप्लाई के साथ में सीपीयू कैबिनेट मिल जाता है, वो आप ले सकते हो। उसके बाद में आपको नंबर सेवन मॉनिटर की जरूरत पड़ेगी, एलईडी मॉनिटर की। तो आपको फ्रंट टेक का एलईडी मॉनिटर मिल जाता है जिसकी कीमत चार हज़ार रुपये है। हमने पहले भी इसके बारे में बताया है, फिर भी एक बार इसको हम बता देते हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है, आप ऑनलाइन बाय कर सकते हो, लोकल शॉप पे पता करिए, आपको और भी सस्ता मिलेगा। इसके अलावा नंबर एट, आपको अब यहाँ पर कीबोर्ड माउस की जरूरत पड़ेगी, जो कि आप जेब्रोनिक के साढ़े चार सौ रुपये में कॉम्बो ले सकते हो और इसको आराम से चला सकते हो। अगर हम इसका पूरा टोटल करते हैं तो लगभग साढ़े तेरह हजार रुपये में आपको मिल जाता है। आप भी एक बार पूरा ये लिस्ट देख लीजिए, इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आप ऑनलाइन लेना चाहते हो तो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अगर ऑनलाइन समझ में नहीं आ रहा है तो किसी भी आप शॉप पर जाइए, वहां पर ये पूरी डिटेल्स दीजिए और असेंबल करवा लीजिए, तो थोड़ा सस्ता भी पड़ेगा, प्लस आपको सर्विस भी अच्छी मिलेगी और जब भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्ट शॉप पर जाकर भी पता करवा सकते हो। इसमें मैं आपको एक जानकारी और देना चाहूँगा, हमने इसके अंदर एसएसडी को इंक्लूड नहीं किया है। अगर आप एसएसडी लगाते हैं अडाटा की तो आपको लगभग पच्चीस सौ से दो हज़ार रुपये और देने पड़ सकते हैं एसएसडी लगवाने के लिए। और एसएसडी आपको एक सौ बीस जीबी की मिलेगी, जो कि आप बाहर से भी लगवा सकते हो या फिर बाद में भी लगा सकते हो। तो ये वाला वीडियो आप जरूर देखें अगर आप एसएसडी लगवाना चाहते हो तो। आशा करता हूं कि ये जो वीडियो है वो आपको समझ में आ गया होगा। और टोटल आपका जो बजट बनता है वो ग्राफिक कार्ड के साथ में पंद्रह हजार रुपये तक है, और ग्राफिक कार्ड नहीं लगवाते हो तो आपको तेरह हजार रुपये में पूरा ये कंप्यूटर मिल जाता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसी तरीके से और सारे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं। हम और मिलेंगे ऐसे कुछ नए वीडियोस के साथ। नमस्कार।